आज इस वीडियो में हमारे पास आ चुका है Realme का latest smartphone Realme Narzo 70 Pro, जो कि इस बढ़िया ग्लास बैक डिजाइन के साथ आता है और आपको ये प्रीमियम वॉच डिजाइन भी बैक में देखने के लिए मिल जाता है। ओवरऑल फोन दिखने में बहुत ही सुंदर है। आज इस वीडियो में इस फोन के आपको 40 से ज्यादा अमेजिंग tips & tricks बताने वाला हूं, साथ में इस फोन का एक फुल review भी देने वाला हूं। तो इस फोन के बारे में जो भी आपको जानना है पूरा इंफॉर्मेशन इसी वीडियो में मिल जाएगा। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको इस फोन के कौन से फीचर सबसे ज्यादा अच्छे लगे। शुरुआत कर लेते हैं डिस्प्ले और डिस्प्ले features के साथ। इस फोन में आपको 6.67 इंचेस का full H D plus AMOLED display मिल जाता है, जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और 2000 निट्स की ब्राइटनेस के साथ आता है। बहुत ही बढ़िया डिस्प्ले क्वालिटी मुझे यहाँ पर लगा और ये इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी इसमें आपको मिल जाता है। इस फोन में बहुत सारे बढ़िया वॉलपेपर्स आपको मिल जाते हैं। अगर आप होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके वॉलपेपर्स में जाएंगे तो यहाँ पर स्टैटिक के अंदर बहुत सारे अच्छे ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिए गए हैं। स्पेशली ये वाले जो वॉलपेपर्स हैं वो मुझे काफी ज्यादा अच्छे लगते हैं। एओडी के भी बहुत बढ़िया ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। सेटिंग्स में वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर आपको एओडी मिल जाएगा। बाय डिफॉल्ट डिसेबल है तो इसको यहाँ से इनेबल कर दीजिए। यहाँ से आप बिट इमोजीज यूज कर सकते हैं, कैनवास यूज कर सकते हैं। बहुत सारे पैटर्न्स और नए ऑप्शंस भी यहाँ पर आपको दिए गए हैं। इवन एज क्लोक्स का ऑप्शन भी आपको एओडी के अंदर इस फोन में मिल जाता है और ये एज क्लोक्स के साथ इस फोन में आपको एज लाइटिंग का ऑप्शन भी मिल जाता है। बेसिकली अगर आपका फोन बंद है, कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो इस तरीके का लाइटिंग इफेक्ट आप अपने फोन के लिए इनेबल कर सकते हैं। यहाँ पर वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर ही आपको फिंगरप्रिंट एनिमेशन का ऑप्शन भी मिल जाएगा, क्योंकि इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि जब भी आप उसको यूज करते हैं तो कैसा एनिमेशन आपको देखना है। डिस्प्ले के कलर्स को और एनहेंस करने के लिए सेटिंग्स में डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर आपको ब्राइट एचडीआर वीडियो मोड भी मिलता है। अगर आप कोई एचडीआर वीडियो प्ले कर रहे हैं उस टाइम पर फोन ब्राइटनेस को काफी ज्यादा इंक्रीज कर देगा और आपको ओवरऑल बहुत बेहतर कलर्स वीडियो में मिल जाएंगे। इस फोन में वैसे और भी बहुत सारे मस्त features हैं जो कि बताने वाला हूं, लेकिन सबसे पहले आपको बताता हूं टॉप 10 features इस फोन के। सबसे पहले आपको एक ऐसा फीचर बताता हूं जो कि आपने आज से पहले किसी भी दूसरे फोन में नहीं देखा होगा। सेटिंग्स में Special Features के अंदर आपको स्मार्ट सेंसिंग के अंदर एयर जेस्चर्स का ऑप्शन मिलता है। आप अपनी उंगली को ऑलमोस्ट एक माउस की तरह यहाँ पर यूज कर सकते हैं और, और भी बहुत सारे जेस्चर्स हैं जिसकी मदद से आप पूरे फोन को इस तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं। स्मार्ट सेंसिंग के अंदर एक और मस्त फीचर जो कि अगेन आपने किसी दूसरे फोन में नहीं देखा होगा वो है डबल टैप टू स्कैन का। आप इस फोन में बिना कैमरा ऐप को ओपन किए किसी क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं। बस अपने फोन को किसी भी क्यूआर के सामने लेके आइए, बैक के ऊपर दो बार इस तरीके से टैप कर दीजिए और फोन डायरेक्टली बैकग्राउंड में उस कोड को स्कैन करके आपका गूगल पे या फोन पे या कोई भी क्यूआर था उसको ओपन कर देगा। एक और मस्त फीचर जो मुझे बहुत यूजफुल लगता है वो है नोटिफिकेशन सेटिंग्स के अंदर स्मार्ट सजेशंस का।
बेसिकली अगर आपने जोमेटो या स्विगी से कुछ फूड ऑर्डर किया है तो उसके लाइव अपडेट्स आपको फोन के लॉक स्क्रीन के ऊपर डायरेक्टली मिलते रहते हैं। मान लीजिए 10 मिनट में खाना आने वाला है तो वो आप डायरेक्टली लॉक स्क्रीन के ऊपर देख पाएंगे। इस फोन में आपको नया वाला स्मार्ट साइड बार भी मिल जाता है, जिसके अंदर आपको रिसेंट फाइल्स और फाइल डॉक जैसे ऑप्शंस मिल जाते हैं। रिसेंट फाइल्स में जो भी फाइल्स आपने लेटेस्ट सेव किए हैं या फोटोज कैप्चर किए हैं वो सब आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, या फिर किसी भी सिलेक्टेड फाइल को आप इस तरीके से फाइल डॉक में प्लेस कर सकते हैं ताकि जब भी आपको बाद में उस फाइल की जरूरत हो तो वो आप यहाँ पर साइड बार में से ही फाइल डॉक में से यूज कर पाएं। इस फोन में फ्लेक्सिबल विंडोज का भी आपको सपोर्ट मिल जाता है। वैसे तो अगर आप स्मार्ट साइड बार में से किसी भी ऐप को ओपन करेंगे तो वो डायरेक्टली इस तरीके से फ्लेक्सिबल विंडो में ही ओपन होगा, लेकिन अगर आपने कोई भी ऐप ओपन किया है, अगर आप रिसेंट्स में भी जाते हैं, यहां से भी आपको उसको फ्लोटिंग विंडो में ओपन करने का ऑप्शन मिल जाता है। इस फोन के गैलरी ऐप में भी आपको मस्त features मिल जाते हैं। अगर आपने कोई भी फोटो कैप्चर किया है उसमें से आपको अपना कटआउट बनाना है तो बस आप फोटो के ऊपर लॉन्ग टैप कीजिए और फोन ऑटोमेटिकली उस फोटो में से आपका एक पोर्ट्रेट कटआउट बना के आपको दे देगा। और इसमें अब आपको इरेज ऑब्जेक्ट्स का ऑप्शन भी मिल गया है। अगर आपने कोई भी फोटो कैप्चर किया है तो एडिट में जाइए, यहाँ पर आपको इरेजर का ऑप्शन मिलेगा और जो भी ऑब्जेक्ट को या जिस भी चीज को आपको रिमूव करना है इस तरीके से सेलेक्ट कर दीजिए और फोन एआई की मदद से उस चीज को आपकी फोटो में से गायब कर देगा। एक फीचर जो मुझे सबसे ज्यादा यूजफुल लगता है वो आपको सेटिंग्स में Realme लैब के अंदर मिलेगा, वो है डुअल मोड ऑडियो का। अगर आपने एक वायर्ड ईयरफोन्स और एक वायरलेस ईयरफोन्स दोनों फोन के साथ कनेक्ट किए हैं तो आप दोनों को एक साथ एनेबल करके दोनों में से आउटपुट ले सकते हैं। अगर एक ही फोन में से दो लोग कोई मूवी वगैरह देख रहे हैं उस टाइम पर यह फीचर बहुत ही काम आता है। और यहाँ पर Realme लैब के अंदर ही एक और बहुत मस्त फीचर है हार्ट रेट मेजरमेंट का, क्योंकि इस फोन में एक इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है। अगर आप उस फिंगरप्रिंट सेंसर के ऊपर अपना थंब इस तरीके से प्लेस करके रखेंगे तो आप अपना हार्ट रेट इस तरीके से यहाँ पर फोन में देख सकते हैं। हालांकि मेडिकल रीजंस के लिए इसके ऊपर रिलाय मत कीजिएगा, लेकिन इसको आप इस तरीके से यूज कर सकते हैं। और अगर आपको फोन में शॉर्टकट्स यूज करना अच्छा लगता है तो सबसे बढ़िया shortcut again in display fingerprint sensor की मदद से आप यूज कर सकते हैं। Special features के अंदर आपको क्विक लॉन्च का ऑप्शन मिलेगा, इसको एनेबल कर लीजिए। यहाँ पर जो भी शॉर्टकट ऐप्स आप यूज करना चाहते हैं उसको सेटअप कर लीजिए। इसके बाद जब भी आप अपने फोन को अनलॉक करने के लिए फिंगरप्रिंट सेंसर को यूज करते हैं तो उसको टैप करके आपको रखना है और ये सारे शॉर्टकट्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे और जिस भी ऐप को यूज करना है उसके ऊपर इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप कर दीजिए। अब यूआई की बात करें तो ये phone out of the box Realme UI 5 के साथ आता है, जो कि एंड्रॉइड 14 के ऊपर बेस्ड है। वैसे इस फोन में आपको थोड़ा बहुत ब्लोटवेयर मिल जाता है, लेकिन अच्छी चीज है कि पूरा आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं, जिसके बाद आपको क्लीन एक्सपीरियंस मिल जाएगा। और ये जो Realme UI 5 है वो काफी स्मूथ लगता है मुझे, इसकी जो एनिमेशंस है वो काफी स्मूथ है। यूआई कस्टमाइजेशन का एक बहुत बढ़िया फीचर मुझे लगता है एनलार्ज फोल्डर्स का। किसी भी फोल्डर के ऊपर लॉन्ग टैप करके आप उसको इस तरीके से एनलार्ज कर सकते हैं। इसका फायदा ये है कि डायरेक्टली आप 9 ऐप्स को इस तरीके से एक्सेस कर पाते हैं। आइकन्स को भी आप बहुत अच्छे से कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर आप होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके आइकन्स में जाएंगे, यहाँ पर आपके पास मटीरियल स्टाइल का ऑप्शन है, पेबल स्टाइल का ऑप्शन है, या फिर अगर आप कस्टम सेलेक्ट कर देंगे तो आप किसी भी शेप में आइकन्स को कस्टमाइज कर सकते हैं। होम स्क्रीन के ऊपर वन हैंडेड यूसेज को आसान बनाने के लिए भी एक बहुत बढ़िया जेस्चर आपको बताता हूं। आपको जाना है होम स्क्रीन सेटिंग्स में और यहाँ पर आइकन पुल डाउन जेस्चर को एनेबल कर देना है। उसके बाद होम स्क्रीन पर जब आप किसी भी एज से इस तरीके से स्वाइप करते हैं तो सारी ऐप्स आपकी नीचे आ जाती हैं और जिस भी ऐप को आपको यूज करना है उसको इस तरीके से सेलेक्ट कर सकते हैं। और भी बहुत सारे जेस्चर एंड मोशन का सपोर्ट इस फोन में आपको मिल जाता है। अगर आप एडिशनल सेटिंग्स में जाएंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे जेस्चर एंड मोशंस मिल जाएंगे। इवन स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स हैं, जब आपका स्क्रीन बंद है तो कुछ ड्रॉ करके आप कोई एक्शन परफॉर्म कर सकते हैं, किसी ऐप को ओपन कर सकते हैं या फिर म्यूजिक को भी कंट्रोल कर सकते हैं। एक और बहुत बढ़िया फीचर जो मुझे पर्सनली बहुत यूजफुल लगता है वो है अडेप्टिव स्लीप का। सेटिंग्स में डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर नीचे आपको यहाँ पर मिल जाता है ऑप्शन। बेसिकली अगर आप अपने फोन के ऊपर रीडिंग बहुत ज्यादा करते हैं उस टाइम ये बहुत काम आता है। फोन की स्क्रीन तब तक बंद नहीं होगी जब तक आप अपने फोन की तरफ देख रहे हैं, इवन अगर आप अपने फोन को टच नहीं करते हैं। अब स्पीकर्स की बात करूं तो इस फोन में आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाएंगे। ऊपर की तरफ एक डेडिकेटेड स्पीकर आपको दिया गया है और इसकी साउंड क्वालिटी मुझे काफी अच्छी लगी, लाउड भी काफी ज्यादा है। डुअल स्पीकर्स का एक्सपीरियंस और बेटर करने के लिए आपको सेटिंग्स में साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर और रियलिटी ऑडियो का फीचर एक दिया गया है। इसके अंदर आप प्रीसेट्स की मदद से सेलेक्ट कर सकते हैं कि किस तरीके का साउंड आउटपुट आपको अपने फोन से चाहिए। परफॉर्मेंस के मामले में भी ये फोन ठीक ठाक काम करता है, मतलब अपनी प्राइस के हिसाब से बढ़िया परफॉर्मेंस आपको दे देता है। मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050 इसमें आपको दिया गया है। इसका एंटूटू स्कोर मेरे पास यहाँ पर 6 लाख के ऊपर आया है। बीजीएमआई की अगर मैं बात करूं तो स्मूथ प्लस एक्सट्रीम में आप खेल सकते हैं और स्मूथ प्लस एक्सट्रीम में मैंने गेम प्ले ट्राई भी किया, काफी अच्छा और स्मूथ एक्सपीरियंस बीजीएमआई का आपको इस फोन में मिल जाता है। कोई भी गेम जब आप इस फोन के ऊपर प्ले करेंगे तो इस तरीके का गेमिंग मोड भी आपको मिल जाएगा। इसमें आप प्रो गेमर मोड एनेबल कर सकते हैं। नीचे भी बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिए गए हैं जिसके गेम फोकस मोड है, वॉइस चेंजर आप यूज कर सकते हैं या फिर सिस्टम स्टैट्स को भी एनेबल कर सकते हैं अगर आप एफपीएस वगैरह स्क्रीन के ऊपर देखना चाहते हैं। बैटरी भी इसमें आपको बड़ी 5000 एमएएच की दी गई है और उसके साथ बॉक्स के अंदर ही आपको 67 वोल्ट का फास्ट चार्जर भी दे रखा है, तो वहां पर भी इसमें आपको कोई इश्यूज नहीं मिलेंगे। लॉन्ग टर्म में बैटरी परफॉर्मेंस को और बेटर बनाने के लिए आप यहां पर सेटिंग्स में बैटरी के अंदर स्मार्ट चार्जिंग का फीचर यूज कर सकते हैं। बेसिकली फोन स्मार्टली आपके फोन को चार्ज करेगा। अगर आप फोन को रात को चार्जिंग पे लगाएंगे तो पूरी रात में ओवर चार्ज नहीं होगा, बल्कि धीरे धीरे चार्ज होगा ताकि बैटरी जो है वो ज्यादा बेटर परफॉर्म करे। नेटवर्क की बात करें तो ये एक 5G फोन तो है ही, इसमें आपको 5G कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट भी मिलता है। हालांकि आपकी जगह पे वो मिलेगा या नहीं वो आपको टेस्ट करना पड़ेगा। और 4G भी अगर आप यूज करते हैं तो 4G कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट भी इसमें आपको मिल जाएगा। और बेहतर नेटवर्क स्पीड देने के लिए आप इस फोन में वाईफाई असिस्टेंट के अंदर जाके डुअल चैनल नेटवर्क एक्सेलरेशन को एनेबल कर सकते हैं। बेसिकली आप अपने फोन में वाईफाई और मोबाइल डाटा दोनों को एक साथ यूज कर पाएंगे ताकि आपको बेहतर इंटरनेट मिल जाए। वाईफाई टेथरिंग का सपोर्ट भी इस फोन में आपको दिया गया है, मतलब कि जब आपका वाईफाई ऑन है, अगर आप हॉटस्पॉट को एनेबल करेंगे तो आपका वाईफाई बंद नहीं होगा, बल्कि इस हॉटस्पॉट की मदद से आप अपने वाईफाई को आगे शेयर कर सकते हैं। सेटिंग्स में सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के अंदर अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर नीचे आपको ऐप लॉक, हाइड ऐप्स और प्राइवेट सेफ जैसे ऑप्शंस भी मिल जाते हैं। आपको किसी भी चीज के लिए कोई थर्ड पार्टी ऐप की जरूरत नहीं है, किसी भी फाइल को आप यहाँ पर हाइड करके रख सकते हैं। और सेटिंग्स में ऐप सेटिंग्स के अंदर अगर आप जाएंगे तो आपको ऐप क्लोनर का ऑप्शन भी मिल जाएगा। इस फोन में आप किसी भी ऐप का डुअल ऐप क्रिएट कर सकते हैं। फाइनली अगर हम कैमरास की बात करें दोस्तों, यहाँ पर पीछे आपको डिजाइन तो ऐसा लगता है कि चार कैमरास दिए गए हैं, हालांकि प्राइमरी कैमरा यहाँ पर 50 मेगापिक्सल का है, उसके साथ एक 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा है, उसके बाद एक 2 मेगापिक्सल का कैमरा है जिसको आप इग्नोर कर सकते हैं, और यही तीन कैमरास हैं पीछे। फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। अब इसके काफी सारे कैमरा शॉट्स मैंने कैप्चर किए हैं। ये एक्चुअली काफी अच्छी कैमरा क्वालिटी प्रोवाइड करता है आपको। जिस प्राइस रेंज में ये लॉन्च हुआ है बहुत ही अच्छे कैमरा सैंपल्स आपको मिल जाते हैं। स्पेशली अगर मैं लो लाइट कैमरा सैंपल्स की बात करूं तो वहां पर ये और भी बेहतर परफॉर्म करता है। और फ्रंट कैमरा के भी कुछ सैंपल्स मैं आपको दिखा रहा हूं। ओवरऑल कैमरा क्वालिटी इसकी मुझे काफी अच्छी लगी है। कैमरा के अंदर आप even two X in sensor zoom का फीचर भी यूज कर सकते हैं। इवन अगर आप पोर्ट्रेट फोटोज कैप्चर कर रहे हैं वहां पर भी आपको टू एक्स जूम का ऑप्शन मिलता है, जिसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी आती है। कैमरा के अंदर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मोड आपको स्ट्रीट मोड मिल जाता है। इस मोड में आप इस ऑटो जूम के फीचर को ऑन रख सकते हैं और किसी भी ऑब्जेक्ट को कैप्चर करने के लिए बस आपको उसके ऊपर टैप कर देना है और फोन आपको ऑटोमेटिकली एक बेहतर कंपोजिशन बना के उसकी दे देता है। मोर मोड्स के अंदर आपको स्लो मोशन वीडियोस का भी ऑप्शन मिल जाता है, हालांकि सिर्फ रियर कैमरा से आप शूट कर सकते हैं और मैक्सिमम आपको full H D one twenty F P S का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप टू फोर्टी एफ पी एस करेंगे तो वो एच डी में शूट होगा। मोर के अंदर ही आपको डुअल व्यू वीडियो मोड का ऑप्शन भी दिया गया है। अगर आप फ्रंट कैमरा और रियर कैमरा दोनों को यूज करके एक साथ वीडियोस कैप्चर करना चाहते हैं वो आप इसकी मदद से कर सकते हैं। और एक और बढ़िया फीचर यहाँ पर आपको ग्रुप पोर्ट्रेट का मिल जाता है। मोस्टली आपने देखा होगा कि जब एक से ज्यादा लोग फोटो में हैं तो एक ही फेस के ऊपर फोकस रहता है, बाकी लोग ब्लर हो जाते हैं। इस मोड की मदद से सारे लोग जो हैं बढ़िया फोकस में रहेंगे और आपको एक बेहतर फोटो मिल जाएगा। वैसे कुछ और भी चीजें हैं जिसके बारे में हमने पूरी वीडियो में बात नहीं किया, जैसे कि इस फोन में आपको एक ईयरफोन जैक भी मिल जाता है। अगर मैं सिम कार्ड स्लॉट की बात करूं तो एक हाइब्रिड सिम स्लॉट दिया गया है, तो अगर आप एक ही सिम यूज करते हैं तो मेमोरी को एक्सपेंड कर सकते हैं। और इस फोन में आपको एक प्लास्टिक वाला स्क्रैच कार्ड प्री अप्लाइड मिलता है बॉक्स के अंदर ही, और एक कवर भी टीपीयू वाला ट्रांसपेरेंट वाला जो होता है वो भी बॉक्स के अंदर आपको दिया गया है। बाकी अगर आपको कुछ और जानना है इस फोन के बारे में तो नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। वीडियो कैसा लगा बताइएगा हमें, और अगर अच्छा लगा तो लाइक भी कीजिएगा, और ऐसे वीडियोस और देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।